प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने यहाँ पर नैश्टराथ इंवेस्टर समिट को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जर्ये संबोधित किया यह कारेकरम एहमदबाद में हुआ और केंद्रे मंत्रे नितिन गड़करी बेज़ दोरान एहमदबाद में ही मौझूद रहे प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने यहाँ पर नैश्टराथ आटो मोबिल स्क्रापिंग पॉलिसी को लॉंच भी किया और ऐसे में पीम मोदी ने कहा कि इससे देश में एक सकरात्मंग परिवर्तन आएगा देश के अर्थ विवस्ता के लिए मोबिलिटी बड़ा स्पैक्टर है और आर्थिक विकास में यह काफी मददगार है पीम मोदी ने कहा कि नाइस क्रापिंग पॉलिसी वेस्टू वेल्ट का मंत्र भी आगे बढ़ाई की और पीम ने कहा कि देश के लिए अगरे 25 साल काफी एहम है जिस तरह से टेक्नलोजी बदल प्रही है उसके मताविक हमें बदलाव करना है हम क्लाइमिट चेंज की चुनौती का सामना भी कर रहे हैं इसलिए अपने हित में बड़े कदम उठाने जरूरी है प्रधान मंत्री नरेंदु मोदी ने कहा कि स्क्राप करने वाली गारी के लिए सर्टिफिकेट मिलेगा और नई गारी खरीदने पर रजिस्ट्रेशन के पैसे में छूट मिलेगी और रोड टेक्स पर भी छूट भी मिलेगी वहीं पीम मोदी ने कहा कि गारियों को वेग्यानिक तरीके से टेस्ट करने के बाद स्क्राप भी किया जाएगा तबागे की प्रक्रिया होगी साथ ही प्रधानमंती नरेंद मोदी ने कहा कि आटो मेटल इंडस्ट्री को इस योचना से बूस्ट मिलेगा और साथ ही स्क्रापिंग की फील्ड में काम करने वाले लोगों को बड़ा फायदा होगा वहीं पियम मोदी ने कहा कि इंडस्ट्री वालों के पास आने वारे 25 साल के लिए आत्म निर्भव भारत का रोड मैप भी होना चाहिए और पुराने नीतियों को बदलना होगा और नई नीति पर काम करना होगा आयोध्या में राम लला को एक नई सौगाद दी गई है आपको बता दें कि राम लला को 500 सालों बाद चांदी का 21 किलो का भबेद जूला अर्पित किया गया है राम जन भूमी परिसर में भी राम लला को अब 21 किलो के चांदी के जूले में जूला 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 आए जाएगा ये विशेश जूला राम लला को समर्पित किया गया है और अब इसी जूले में रामलला श्रावन मास में होने बाले जूलन महतसब का आनन भी लेंगे ऐसा पहली बार हो रहा है कि रामलला के लिए चांदी का विशेज जूला बनवाया गया है और रामलला को जूलने के लिए समर्पित किया गया है मैं बता दें श्री राम जनफुमी तीर्थ शेत्ट ट्रस्ट के महासचे चंपतराय ने जूले की पोटो शेय करते हुए बताया कि इस वार रक्षबंदन तक राम लला इसी विश्य जूले में जूला जूलेंगे आपको बता दें कि आयुध्या में हर साल श्रावन शूलक शूक्र तितिया को जूलन महतसफ की श्रुवात कूती है और ऐसे में आयुध्या के सभी प्रमुक मंदिरों से विग्रे मनी परवत तक पालकियों में गाजे बाजे के साथ लोग जाते हैं और वहीं पर जूला भी जूलते हैं बता दें मनी परवत वही जगा है जहां माता सीता जूला जूलने आया करती थी और इसलिए हर साल श्रावन शूलक तृतिया को यहां बड़े महतसफ का आयोजिन किया जाता है और यहां भगवान के जूले जूलने के साथ ही पूरे देश में जूलन महतसफ जैता है जिससे देखने के लिए लाखों लोग आयोद्या भी पहुंचते हैं महराईश में बीते 25 जून को थाना खेरी घाट शियतर के गाउं दुदाधारी में एक व्यक्ती की गला काट कर हत्या कर दी गई थी जिसकी शुनात तक नहीं कूपाई थी इस मज़र के खुलासे के लिए एसपी सुचाता सिंग ने कई टीमें कठित की थी वहीं जाच के दोरान पुलिस टीम ने हत्यकान का खुलासा करते हुए बताया है कि म्रतक पटवारी श्यतर का रहने वाला था आपको बता दे कि म्रतक की खत्या उसके पड़ोसी दोस्त ने ही आपसी रंजिश के चलते की थी संबंध में जो प्रमवार तरीके से दो-तीन बिंदु प्रकाश में आए वो मैं आपकी समक्ष रखना चाहती है जो इसमें म्रतक है उसकी पहचान प्रमोध तिवारी उत पुर्शत्म तिवारी के रुट में हुई है ये मिराज और सयद ये दो गत्ती हैं उनके संपर्ख में आए और क्योंकि इनकी शादी नहीं हो रही थी तो वो किसी तांत्री से अपना इलाज कराना चाहते थे मिराज और सयद ने प्रमोध तिवारी का संपर्ख ताज मुहम्मद उर्फ राजु से कराये शादी करवाने के एवज में उन्होंने 4.5 लाग रुपे फीज की डिमाड की इन्होंने अपना खेट बेचा प्रमोध ये और वो राजु को 4.5 लाग रुपे दे दिये इसी करम में क्यूंकि बार बार तुर्शोत्तम के वारी जो राजु उर्फ ताज मुहम्मद मिराज और सयद ने पर दबाव बना रहा था अपनी शादी को ले करके तो इन्हें ये महसूस हुआ कि अगर बहुत दिरों तक इसकी अमतलब हम शादी नहीं करा पाए और दबाव बनाता रहेगा इस तरीके से तो उनको दिक्कत होगी तो इसको बहला कुसला करके एक इन्ही की स्प्लेंडर जो मोटर साइकल है उसको उस पे सवार हो करके ये लुख ठाना चेतर खैरी हाट में गए और वहाँ पर इसकी हत्या कर दी बिचनौर के गौहर अली खां इलाखे में दिन दोहड़े पती ने पत्नी की गूली मार कर खत्या करती और आरोपी पती मौके स्परार हो गया जिस्ते बाद सूशना पहुंची पुलिस ने शब को पोस्पॉर्डम के लिए भेस दिया है मैं बता दें अभी हत्या के कारणों का पता नहीं चल सका है पत्नी ने रह रहा है लेकिन पैसे के लिए दें के चक्कर में आज शुबह आ करके दोनों वो गए पत्नी कमरे में और वहीं पर इनों ने बोली मारती है जिससे इनकी आजीम की बिक्तों होगे है और हम इसको दो दिमें लगा करके इनकी रफ़ताई के प्रयास करने है अब जब्रफ द्वारा तर्मादी करके इसमें आगरी में बिक्तारोई की जाए विश्णौर के थाना कोत्वाली शेत्र में भाक्यू अमबावत के सेक्रो किसानों ने गन्ने का प्रेट 500 रुप्र प्रती कुंटल करने की मांग करते हुए करेक्टरेट में धना परदर्शन किया वही किसानों ने आरोप लगाते हुए कहा कि 6 शुगर मिलो पर किसानों का करोडों रुपया अभी भी बगाया है जिसका बुकतान शुगर मिल नहीं कर रही है और ना ही कोई सुनवाई हो रही है इसके साथ किसानों ने आरोप लगाते हुए कहा कि श्कायत के बाउजूद भी बिशली विभाग, बिशली के जजलतारो को नहीं बदल रही है वह बिशली विभाग को इस लापरवाही के चलते हर साथ कई किसान मस्दूर बिशली के तारो की चपेट में आजाते हैं आपको बता दें कि प्रदर्शन के दुरान सेक्रों किसानों नेस्टेम को ग्यापन भी सौपा है किसान के खाते में 6,000 रुबे एक साल कने उल डीजल क भाद देकि पयां नावल्य नावलराइब नेस्ट करो आपको कारन यह कि ये तो वह सरकार पूजी प्त्यों के साथ मिलकर कर दी एए किसान को विटाने का काम इन्हों न की आया है हम इस आंदूलन को जो हमारा चल रहा है सईंग्त मोर्चे का इस आंदूलन को अभी ऑधिकारियों को भी मिटिंग है अठारे को लगनाउ में है तो हम सब लोग जो सई लोचे हैं हमारी यूनियन हैं कि कहते हैं सर मिल करके किसान की ही लड़ाई लड़ और इसको आधिकारियों को भी हम यही अवगत कराना आए हैं बहुत कल मत कहना एक महीने बार ताला लगाएंगे हैं और उस दिन किसान भी आद तो अल्टीमेटम देना आए हैं खाली अल्टी जा रहा है इसी के चलते कानपुर्देहात में भी आज नाग पंचमी का तेवहार बड़े ही हर्शुलास और प्राच्वीन व्रीती रिवाजों के साथ मनाया गया यह तेवहार हर साल सावन महीने में पंचमी तिथी को मनाया जाता है आपको बताते चलें कि हिंदू धर्ब में पौराने काल से ही सापो को देवता की रूप में पूजा जाता रहा है और नाग पंचमी के दिन नाग पूजन का खास महत्व भी होता है आला कि नाग पंचमी के दिन उत्तरप्रदेश में एक अनूठी परंपरा भी निभाई जाती है आज के दिन भेने कप्ड़े की गुडिया बनवा कर सरोवरों पर जाती हैं और भाई उन गुडियाओं को पीखते हैं उत्तरप्रदेश में सालों से परंपरा निभाई जाती रही है तो चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हुए रुख करेंगे अगली ख़बर का कानपूर में धर्म परिवरतन के आरोप में मुसलिम यूवक के साथ मारपीट का मामला पूल पकरता जा रहा है इस मामले में पुलिस ने मुसलिम यूवक से मारपीट को लेकर पांच नामजट समय दस लोगों के खिलाब केस दर्च कर लिया है और इतना ही नहीं पुलिस न तीन आरोपियों को गिरफतार भी कर लिया है हाला कि इस गिरफतारी के विरोध में हिंदू संगठन डी सीपी कारयाले के बाहर धरने देने पहुंच गए आपको बताते चलें कि किशोरी से छिर्चार के मामले में धर्मांतरन की धारा ना लगाने पर बुद्वार को हिंदू संगठन की कारेकरताओं ने बर्रा के राम गुपाल चुराहे पर आरोपी पक्ष के युवा को खर से खीच कर चुराहे पर उसके साथ माटपीट की थी जिसका वीडियो भी वारल हुआ था और पुलिस ने देर राग पीरित अफसार एहमत की तहरीर पर पांच नामज़त और आठ से दस अग्यात पर रिपोर्ट दश्वी थी पुलिस कमिशनर असीम अरोण ने बताया कि आरोपीओ को पकड़ने के लिए दबिश दी जा रही है लेकिन वीडियो में हंगामा करते हैं मापीट करते दिख रहे हिंदू संगठन की कारे करता और वहां मौजूद विधाय पुत्र को क्लीन चिट दे दी गई है तनाथ को देखते हुए भारी फोर्स भी तनाथ कर दिया कया है वहें डीसीपी साउथ रवीना त्यागी ने बताया कि 12 जुलाई को छिरखानी के आरूपी की पत्नी नेर पीरित परिवाप मारपीट समेत अन्य धाराओं में रिपोर्ट दर्ज कराई थी इसके बाद दूसे पक्ष ने 31 जुलाई को तीनों भाईयों सद्दाम, सल्मान और मुकुल के खिलाज फिरखानी समित कई धाराओं में रिपोर्ट दर्ज कराई थी और दोनों ही मामले की जाच गुजैनी चौकी इंचार्च को सौपी गई थी कासगंज के सोरो थाना श्रेत्मे ग्रह कलेश के चलते, सोरो कुंज में महिला ने शलांग लगाकर खुदकशी करने की कोशिश की मौके पर मौझूद पुलिस की मुस्ताधी के चलते महिला की जान बचा ली गई आपको बताते चलें कि पुलिस ने महिला को गंफीर हालत मिलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया है तो बताते महिला ने खुदखुशी करने की कोशिश की लेकिन वहाँ पर मौके पर ही पहुंची पुलिस के मुस्तहदी के चलते महिला की जान बचा ली गई और उसके बाद इलाज के महिला को अस्पताल में भर्ती कराया गया हलाकि बताय जा रहा है कि महिला ने ग्रह कलेश के चलते ही कदम उठाने की कोशिश की थी खुदखुशी करने की कोशिश की थी लेकिन जिस तरह से मौके पर पुलिस पहुंची और पुलिस की मुस्तहदी से महीरा की जान बचा ली गई है कानपुर देहाद के सिकंडरा थाना श्रेत्र के गाउं करीम नगा जेरा में तीन किशोर नहते समय तालाप में जूग गए वहीं पुलिस ने ग्रामिरों की मदद से किशोर को श्रकुषल बचा लिया और गंफीर खालत में इलाज के लिया स्पताल में फर्ती करा दिया है वहीं बता दें दो किशोरों की जूबने से मौत हो गई है आपको बताते चलें कि गातना की सूचना से पारिजनों में कहरा मच गया है पुलिस ने दोनों शवो को पोस्त मौरम के लिए फेज़ दिया है क्या हुआ है कर्फेज वह प्रेज़ लगां पुल्णे ने अटीना प्रेज़ आखता है कहब देज लेकबाह आखें लोगे आखिज तीन के अट्रों कहशन के गज़ दुणडवारा कोत्वाली श्वेत्र मेरे पिता को खेट पर खाना देने गई मासूम की साप के कातने से मौत हो गई है वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने शब को पुस्ट मौरम के लिए भेज दिया है वहीं मासूम की मौत से पाहिश्डों में कहरा मचा हुआ है तो बता दें कि मासूम खेट पर अपने पिता को खाना देने गई थी लेकिन रास्ते में एक साप ने मासूम को काट लिया जिससे कि उसकी मौत हो गई वहीं मौके पर जब पुलिस को इसके सूचना दी गई तो पुलिस मौके पर पहुंची और शब को पोस्ट मौरम के लिए भीज दिया है कासगंज में खनन माफिया को प्रसाशन का कोई डर नहीं है खनन माफिया खुले आम भरी मात्रा में खनन कर रहे हैं साथी खनन सामगरी के लिए ट्राक्टर खुले आम सुबा पांच बजे सिद्पुरा थाना शेत्र से होकर गुजरते हैं और फिर भी इन पर कोई कारवाई नहीं की जा रही है गौर करने वारी बात ये है कि दो थानों की सीमाओं से होकर गुजरने के बाउजूद नहीं ट्राक्टर पर कोई कारवाई की जा रही है तो बता दे अवैद खनन का काम खुले आम चल रहा है और को प्रसाशन का भी डर नहीं है और खुले आम इसी लियावेद खनन का काम चल रहा है हाला कि दो बॉर्डर से ट्रैक्टर सुवा के समय गुजरते हैं लेकिन उसके बाद भी प्रसाशन की तरफ से उन पर कोई कारवाई नहीं की जा रही और प्रसाशन को इस बाद की कोई भी भनक भी न की है और बता दें इंट्रैक्टरों पर भी ना तो इंट्रैक्टरों पर कारवाई की जा रही है ना ही ट्रैक्टर चालों को पर कारवाई की जा रही है लेकिन सबसे हैरानी की बात ये है कि दो थानों की सीमाओं से गुजरने के बावजूद भी इस और किसी का ठ्यान नहीं जा रहा है और इसी लिए लगाताग खनन माफियों के होसले प्रदेश में तेज होते हुए नजर आ रहे हैं टोक्यो ओलम्पिक में गोल की हैट्रिक लगाने वाली हरिद्वा की बेती वंदना कातारियों को बथाई देने का सिलसिला जारी है सीम पुष्टकर सिंधामी ने हरिद्वा के रोश्टरंबाद इस सित वंदना के खर जाकर उनके परिवार से मुलाकात कर वंदना कातारियों को शुपकामनाएं थी समाज का नाम भी पूरी दुन्या में रोश्टर किया है कारकर में समाज से भी और ओम ग्रुप और कॉलेज के च्रियमें मुनेश सेने उद्योग पती हरेंद्र गर्ग समित कई संगत्थन के लोग मौजूत रहे और वंदना कातारियों को शुपकामनाएं थी अब आज की विवस्ता के लिए हमने कहते हैं बंद्खनाबाद की बिट्या थी आज पूरे देश की बिट्या है यह महिलाओ के लिए पिट्टी बिट्या के पिट्टी सम्मान है और जो भी सुख्षुदाई होंगी जो अन्य सरकारों की तरह है वो उत्राकर में हमारी सरका देगे और आज माने ने मुख्यमंतिरी सुम जाकर बंदना कटा रहे हैं कि घर पर उसका अभी नंदन करके आए अर्विंद पांडे जी अभी नंदन करके आए मैं सुम गया उसकी घर पर और सब लोग उसके घर पर जाना है यह हमारे गौरण हमारे लिए गौरण की पार सब्सक्राइब बहुत अच्छा लगाए कि होकी बहुत अब पर चलागी है इंडिया में तब को होकी को दिन से चलता क्या अभी बहुत अच्छी पोलिसी जो उत्रण गरूर्मन ने बनाई है तो बहुत जादा अच्छी है आने वाले टाइम में यह कि यहां से काफी प्ले देखा तो चालक को पकर कर पुलिस के हवाले करते हुए कानूनी कारवाई की मांग की है वही बता दे पुलिस ने मामले में प्रतेक दर्शियों से पूछता आच के बाद आरोपी ड्राइवर के खिलाब धारा 306 तक के तहत मुकदमा दर्श कर लिया है साथी ड्राइवर की पहचान राजेश निवासी बुढ़ाना मुजफन अगर उत्रप्रदेश के रूप में की गई है बताय जा रहा है कि ड्राइवर ट्रक में सामान फरकर रिश्यके से चमूरी जा रहा था इसी दोरान रास्ते में महिला ने ट्रक को रोक कर लिफ्ट मांगी जिसके बाद ड् तो बता दें ट्रक ड्राइवर ने एक महिला के साथ दोश्कर्म की घटना को अंजराम दिया है हाला कि जब वहाँ पर आसपास मौजूर लोगों को इस बात की सूचना मिली तो मौके पहुंचे लोगों ने ट्रक ड्राइवर को पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिय साथ ही बता दें ट्रक ड्राइवर कुछ समान भाकर ट्रक में जा रहा था लेकिन उस दोरान रास्ते में महिला ने ट्रक ड्राइवर से लिफ्ट मांगी और इसका ट्रक ड्राइवर ने इस दोरान ही महिला के साथ दोश्कर्म की घटना को अंजराम दिया जिसके बाद इस लोगों ने इसकी सुचना पुलिस को दे दी और साथ ही ट्रॉक ड्राइवर को पकड़ कर पुलिस के हवाले भी कर दिया। लोगों ने देखा पिताजी ने थाने पर दिया गया है और इसकी जान जारी है। और आगे की करवे की जाएगी। लोगों पुलिस की करती है। पता दे मुख्य मंत्रे पुशकर सिंग्धामी ने वंदना कटारिय को 25 लाग रुपे का चेक भी दिया। और इस सबसब मुख्य मंत्री ने वंदना कटारिय को तीलू रोतेली पुरुसकार से भी सम्मानित किया है। पता दे मुख्य मंत्रे पुशकर सिंग्धामी ने कहा कि वंदना कटारिय ने टोक्यो अलम्पिक में अपने शांदा प्रदर्शन से प्रदेश का मान सम्मान पढ़ाया है। पत्राखंड की बेटी ने एक मैच में हेट्रिक बना कर अपनी एक अलग पहचान बना ली है। ऑचि कहला अपनी एक मैच में पनी ही हुआदे के सब्सक्रावार के अंपना के सब्सक्रावार आखंड जूरा है। प्रिवाय उनको दिया जाता है, अब दो हमले हमको सो मोटो हो अपने आप लिया सब्सक्राण और साथ में ब्रांड अमने सब्सक्राइब बढ़ा हैं जिससे कि वह बंदना अमारे यहां की ऐसी बच्चीयां जो समाच के बहुत जुरास चित्रों में रहती हैं बहुत मैं चाती थी कि मुझे मान समान मिले, उन्होंने बहुत अच्छी से मेरा मान समान किया है, तो उनको लिए मैं दिल से धन्यवाद देना चाती हूँ रिश्यकेश में विस्थापत कॉलोनी के पास गंगा किनारे संदिक परिस्यतियों में एक बच्चे का शव मिला है, बच्चे के गले में रसी भी बंदी खुई मिली जिससे उसके हत्या क्या श्रंका भी जताई जा रही है महीं पुलिस ने शव को गंगा से बाहर निकार कर फिलाल एम्स में मोर्चुरी में सुरक्षित रख दिया है और बच्चे की शुनावत के प्रयास की जा रहे हैं महीं पुलिस ने आसपास के समी थाना शेत्रों में भी मिले बच्चे के श्रफ की जानकारी भेज दी है और पुलिस के अनुसाद सम्भवत बच्चा गंगा के बहाव में कहीं दूर से भैकर शिकेश पहुंचा है महीं पुलिस का कहना है कि पोस्ट मॉर्डल रिपोर्ट आने के बाद ही बच्चे की मौत के साफ कारण का पता चल जाएगा महीं अतियात के तौर पर पुलिस बच्चे का डिने टेस्ट भी सुरक्षित रख रही है रोड के विधान सबस्च नाव नजदी काते ही राजवितिक पार्टियां सक्रिय हो गई है एक दूसरे पर आरोप प्रत्यरोप के दौर भी अब शुरू हो गए है हैसर वे कॉंगर्स सक्ता पाने के लिए बीज़ेपी सरकार को आरे हातों लेकर बीज़ेपी के विपलताओं का बखान कर रही है तो वहीं बीज़ेपी सक्ता में बने रहने के लिए अपनी उपलब्धियां गिनाने में लगी हुई है तासा मामला मैंगलोर विधासबा का है जोहां कॉंगर्सी कारकरताओं ने एक अनोखे प्रदेशन के जरिये बीज़ेपी पर हमला बोला है तरसर कॉंग्रेसियों ने एन एच फिप्टी एट पर दूर्पीन के जरिये हाईद्वास सांसद की तलाश की और लापता को ढूनने वाले को एक कुंटल लड़ू देने वाले बैनर लिखकर विरोध प्रदशन किया और इस दोरान कॉंग्रेसियों ने बीज़ेपी की नीतियों पर भी जम कर हमला बोला आपको बता दें कि रोड़की के मैंगलॉड रोड़ वे बस स्टैंड पर पीचेपी के हारिद्वास सांसद और पूर केंद्रिये चुक्षा मंतरी डॉक्टर रमेश पोक्रियाल निश्रंग के खिलाफ कॉंग्रेसी कारेकरताओं ने जोर्दार प्रदशन किया कॉंग्रेस कारेकरताओं ने लापता सांसद को ढूने वाले को एक कुंटल लड़ू देने के नाम से लिखे बैनल लगा कर एक अलग ही अंदास में विर्दोत प्रदशन किया और ऐसे में बता दें प्रदशन कर रहे कॉंग्रेसी उने दुर्बेन से सांसद को एनेज 58 पर ठूनते हुए प्रदशन किया है इस पॉलिटन में फिलाल के लिए इतना ही आप देखते रहे है नेस वाल इंडिया